नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित लाल। हम लोग नागपुरी भाषा साहित्य पढ़ रहे हैं। हम लोग नागपुरी व्याकरण में आज क्रिया यानी कि verb को समझेंगे। इससे exam में एक से दो क्वेश्चन का जगह बनता है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि क्रिया का परिभाषा क्या है। तो यहाँ नागपुरी में क्रिया का परिभाषा हम लोग अलग अलग तरीके से तीन चार समझेंगे, जिससे exam में अगर क्वेश्चन आए तो छूटे नहीं। वाक्य संरचना का सीधा संबंध जो होता है वो क्रिया या काम से होता है। ठीक है, किसी भी काम को करने चाहे होने का जो बोध होता है वह क्रिया कहलाता है। भाषा का प्रमुख आधार वाक्य रचना है कि जो सीधा सीधा क्रिया से संबंधित होएला। भाषा का जो प्रमुख आधार है वो वाक्य रचना है, जो सीधा सीधा किससे संबंधित होता है तो क्रिया से संबंधित होता है। इस पॉइंट को आप लोग ध्यान में रखिएगा। वाक्य रचना के विचार विनिमय कर साधन मानल जाएला, जे चलते विचार चाहे प्रयोजन के सिद्ध करे के लिए क्रिया कर उपयोग करल जाला। ठीक है, वाक्य रचना के विचार विनिमय का जो साधन होता है उसे क्रिया कहते हैं हम लोग। नागपुरी भाषा में भी क्रिया वाक्य रचना के जैसा ही नियम लेके आता है जैसे हिंदी और संस्कृत भाषा में होता है। जैसे मान लीजिए खाएक, तो हम लोग हिंदी में खाना यूज करते हैं और नागपुरी में वही खाएक हो जाता है। हिंदी में ना प्रत्यय का यूज होता है और नागपुरी में वो एक प्रत्यय के साथ आता है, इसलिए यहाँ पे खाना जो है वो खाएक बन जाता है। नागपुरी में क्रिया धा, मूल धातु में एक प्रत्यय जोड़ के बनेला, जबकि हिंदी में मूल धातु में ना प्रत्यय जोड़ के बनेला। जैसे अभी हम लोगों ने यहाँ पे समझा कि हिंदी में जो क्रिया होता है वो ना प्रत्यय के साथ बनता है, जैसे खाना, गाना, रोना, पीना। और वही जब नागपुरी में हम लोग करते हैं तो एक प्रत्यय के साथ आता है, जैसे खाएक, गायक, बजाएक, ये सब। क्रिया का मूल शब्द के धातु कहल जाला। तो यहाँ पे देखिए आपको ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है कि नागपुरी में क्रिया का मूल धातु में एक प्रत्यय जोड़ के बनाया जाता है। नागपुरी में क्रिया विचार दो ही तरह से होवेला, मूल क्रिया चाहे कर्म के आधार पर प्रचलित क्रिया और संरचना के आधार पर क्रिया विचार। तो हम लोग इन दोनों को एक एक करके समझेंगे कि यह है क्या। मूल क्रिया चाहे कर्म के आधार पर प्रचलित क्रिया को समझते हैं पहले।
ई क्रिया का दो ठो उपभेद है, एक को बोला जाता है अकर्मक क्रिया और एक को बोला जाता है सकर्मक क्रिया। तो अकर्मक क्रिया उसे कहते हैं जिसमें वाक्य में कर्म का प्रयोग नहीं होता है, ठीक है, उसे अकर्मक क्रिया कहा जाता है। जिस वाक्य में कर्म का प्रयोग नहीं हो रहा है उसे हम लोग अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे पूनम गावेला, रोहित खेलेला, ठीक है। इसी तरह से अदर एग्जाम्पल ले सकते थे। ये इंपॉर्टेंट है कि अकर्मक क्रिया में वाक्य में कर्म का प्रयोग नहीं होता है। सकर्मक क्रिया, कर्म सहित जे वाक्य होवेला उके सकर्मक क्रिया कहल जाता है। मतलब जिस वाक्य में कर्म का उपयोग हो रहा है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। सकर्मक क्रिया का भी दो उपभेद है, एक कर्मक क्रिया और द्विकर्मक क्रिया। तो एक कर्मक क्रिया में एक कर्म का उपयोग होगा और द्विकर्मक क्रिया में दो ठे कर्म का उपयोग होगा। एक कर्म के लिए एग्जाम्पल होगा पूनम गीत गावेली, रोहित क्रिकेट खेलेला। तो यहाँ क्या हो रहा है, एक पर्सन के बारे में, एक कर्म के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। और दो ठे कर्म वाले में क्या हो रहा है, एग्जाम्पल देखिए, पूनम भाई हार के रुपया भेजलक, मतलब पूनम अपने भाई के पास रुपया भेजलक। किसी भी वाक्य में एक कर्म का पहचान करने के लिए हम लोग क्रिया के साथ का लगा के सवाल पूछते हैं, तो हमें एक कर्म के बारे में जानकारी मिल जाता है। जैसे अभी हम लोगों ने एग्जाम्पल देखा कि विराट क्रिकेट खेलेला, तो इसमें कर्म क्या है, क्रिकेट हो रहा है, ठीक है, तो एक कर्म है। जबकि दूसरा वाक्य में हम लोगों ने देखा कि पूनम भाई हार के रुपया भेजलक, तो इसमें कर्म को पहचानने के लिए हम लोग क्रिया के बाद के लगाकर सवाल पूछेंगे, तो हमें कर्म का जानकारी मिल जाएगा कि द्विकर्मक क्रिया है या एक कर्मक क्रिया है। तो द्विकर्मक क्रिया के लिए हम लोग क्रिया के बाद के लगाकर सवाल पूछेंगे तो हम लोग को आंसर मिला कि यह द्विकर्मक क्रिया है, इसमें द्विकर्म के बारे में बात हो रहा है। तो पूनम भाई हार के रुपया भेजलक, इसमें दो ठे कर्म है, एक रुपया और एक भाई हार, मतलब दो यहाँ पे कर्म का हमें पता चल रहा है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है संरचना कर विचार से क्रिया कर चार उपभेद आए हैं, ठीक है। संरचना के विचार पे भी क्रिया कर चार उपभेद है। एक सामान्य चाहे साधारण क्रिया, दूसरा संयुक्त क्रिया, तीसरा नाम धातु क्रिया, चौथा प्रेरणार्थक क्रिया। तो आइए हम लोग एक एक करके इन चारों को समझते हैं। सामान्य चाहे साधारण क्रिया, जे काम के करे में एक क्रिया कर इस्तेमाल होएला उके सामान्य चाहे साधारण क्रिया कहल जाला। ये इंपॉर्टेंट है, एक क्रिया का इस्तेमाल हो रहा है इसलिए इसे सामान्य या साधारण क्रिया कहेंगे। जैसे मोर भाई मोबाइल से पढ़ेला, मतलब मेरा भाई मोबाइल से पढ़ता है। इसी तरह से संयुक्त क्रिया को समझते हैं। जिस वाक्य में दो चाहे दो से अधिक धातु का बोध होता है या उपयोग होता है उसे संयुक्त क्रिया कहेंगे हम लोग। जैसे भोला पढ़ लिख के बड़ आदमी बनलक, ठीक है, तो यहाँ पे दो हो रहा है, पढ़ और लिख।
नेक्स्ट है नाम धातु क्रिया। इस क्रिया में मूल में कौनो धातु नी होए, संज्ञा, सर्वनाम चाहे विशेषण होएला जे क्रिया रूप में बदल जाला। इसमें बोल ये रहा है कि किसी भी वाक्य में मूल धातु जो होता है वह संज्ञा, सर्वनाम चाहे विशेषण होता है जो कि क्रिया रूप में बदल जाता है। जैसे इसका एग्जाम्पल ले सकते हैं संज्ञा से रिलेटेड तो नाच ये नचुआयक हो जाएगा। सर्वनाम से रिलेटेड अगर एग्जाम्पल लीजिएगा तो तोर तोरवायक हो जाएगा। विशेषण से रिलेटेड एग्जाम्पल हम लोग समझे तो गरम गरमुआयक हो जाएगा। इस तरह से आप अदर और एग्जाम्पल ले सकते हैं। हम लोग देखते हैं इसका एग्जाम्पल कि इसका यूज कैसे होगा। ई कंबल बड़ा गर्मवायला, मतलब कि यह कंबल बहुत ही ज़्यादा गर्म रखता है। मोय आंबा तोरवायक बगीचा जाए रहूँ, या बगरा नचवाए कर काम आओ नहीं होएला। तो इस टाइप से अदर अदर एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे संज्ञा में और अगर अदर एग्जाम्पल है तो लालच हुआ तो लालच का क्या हो जाएगा, ललु ललचुआयक हो जाएगा। और सर्वनाम में और एग्जाम्पल लें तो तोर मोर होता है, मोर का क्या हो जाएगा, मोरवायक हो जाएगा। गरम विशेषण का और एग्जाम्पल लेंगे तो गरम हुआ, सेरायल हुआ, तातल हुआ तो क्या हो जाएगा, ततलुआयक हो जाएगा। सेराल का सेरुआयक हो जाएगा। ठीक है, तो ये सब अदर अदर एग्जाम्पल्स हैं। आप एग्जाम्पल सोचिए, एग्जाम्पल सोचिएगा तो आपको exam में बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा क्योंकि उससे आपका वोकेबलरी स्ट्रांग होगा। नेक्स्ट है प्रेरणार्थक क्रिया। किसी भी वाक्य में जब कर्ता खुद काम नहीं करके दूसरे से काम करने के लिए प्रेरित करता है तब वह प्रेरणार्थक क्रिया का यूज होता है। जैसे रमेश भाई से नोट्स लिखवा लग, रमेश यहाँ खुद काम नहीं कर रहा है, वो अपने भाई से नोट्स लिखवा रहा है। मालिक ड्राइवर से गाड़ी चलवा लग, मालिक खुद गाड़ी नहीं चला रहा है, वो अपने ड्राइवर से गाड़ी चलवा रहा है। इसी तरह से एग्जाम्पल ले सकते हैं, मालकिन नौकरानी से खाना बनवालक, तो मालकिन खुद खाना नहीं बनवा रही है, खुद खाना नहीं बना रही है, किससे बनवा रही है, नौकरानी से बनवा रही है, मतलब वो किसी और से काम करने के लिए प्रेरित कर रही है उसको। तो ये क्या हुआ, प्रेरणार्थक क्रिया कहलाएगा। I hope कि हमने इस वीडियो में क्रिया से रिलेटेड सभी इम्पॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करने का कोशिश किया है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।